नमस्कार, welcome you guys once again. स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से। तो चलिए आज हम अपना फिर से टॉपिक नया स्टार्ट करते हैं। जैसा कि आप सभी को पता है B.sc part third के लिए यूनिट फाइव शुरू की हुई है, जिसका आज हम लेक्चर नंबर फोर लेकर आए हैं। हम एमिनो एसिड शुरू किए थे इस यूनिट के अंदर। ये यूनिट चार पार्ट्स में डिवाइड है, जैसा कि आप सभी को पता है, amino acid, peptides, proteins and nucleic acid, जिसमें सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है एमिनो एसिड, जो कि हम पढ़ रहे हैं। ठीक है, amino acids में भी आपसे क्या पूछेगा, या तो उसके मेथड्स ऑफ प्रिपरेशन पूछेगा, या तो उसका ज़्विटरआयनिक स्ट्रक्चर पूछेगा, या फिर उसकी कुछ केमिकल रिएक्शंस हैं वो पूछेगा, यानी आइसोइलेक्ट्रिक पॉइंट वगैरह यही पूछेगा। यही इंपॉर्टेंट है इस चैप्टर में। बाकी जो टॉपिक्स हैं वो लेस इंपॉर्टेंट हैं आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से देखे जाएँ तो। ठीक है, तो हमारा क्या चल रहा था, methods of preparation of amino acids चल रहे थे, जिसमें हमने काफ़ी सारे मेथड्स पढ़ लिए थे। कुछ और मेथड्स हैं जो आज हम इस आज की वीडियो में कवर करने वाले हैं। देखते हैं उन मेथड्स को। तो हमारा टॉपिक चल रहा था अल्फ़ा अमीनो अम्लों का अल्फ़ा अमीनो अम्लों का संश्लेषण, संश्लेषण या निर्माण लिखो, ये टॉपिक चल रहा था। आज जो हम संश्लेषण देखने वाले हैं, जिससे हम अल्फा अमीनो एसिड को प्रिपेयर करेंगे, उसका नाम है कर्टियस संश्लेषण। कर्टियस सिंथेसिस। ये कर्टियस रिएक्शन आप लोगों ने पढ़ी होगी पहले ही, B.sc part सेकंड में भी पढ़ी होगी, क्लास ट्वेल्थ में भी पढ़ी होगी। कर्टियस रिएक्शन, कर्टियस रीअरेंजमेंट बहुत यूज़ होता है। जैसा कि आपको पता हो, कर्टियस, कर्टियस में क्या बनता है, नाइट्रीन बनता है। पढ़ा होगा ना आप लोगों ने ट्वेल्थ में कभी। High school leaving certificate, H for Hofmann, S for Schmidt, L for Lossen और सी फॉर कर्टियस। तो ये चार ऐसी रिएक्शन हैं जिनके अंदर जो इंटरमीडिएट बनता है वो नाइट्रीन होता है, है ना। तो यहाँ पर भी क्या होगा, नाइट्रीन बनेगा, नाइट्रीन इंटरमीडिएट बनेगा, लेकिन वो हमको दिखाई नहीं देगा क्योंकि वो तुरंत ही रीअरेंजमेंट, नाइट्रीन बनता तो है इन रिएक्शंस के अंदर, लेकिन वो तुरंत रीअरेंज हो जाता है, उसमें पुनर्विन्यास हो जाता है, तो हमको एक्चुअल में नाइट्रीन दिखाई नहीं देता और ना ही हम उसको दिखाएंगे। हम सिंगल स्टेप में रीअरेंजमेंट करा के अपना रिएक्शन आगे बढ़ाएंगे। तो देखते हैं इसके अंदर क्या होता है। शुरू करते हैं। तो यहाँ लिखेंगे हम मेलोनिक एस्टर से अल्फा अमीनो अम्लों का निर्माण किसके द्वारा किया जाता है? कर्टियस विधि द्वारा किया जाता है। ठीक है, यहाँ पर जो हम यूज़ करेंगे वो मेलोनिक एस्टर है। ठीक है, इसमें काफ़ी ये भी रिएक्शन जो होगा कई सारे स्टेप्स में होगा, तो हम सीधे मैकेनिज्म के साथ शुरू करेंगे क्योंकि कई स्टेप्स हैं तो हम बार बार स्टेप्स लिखेंगे फिर उन्हीं को मैकेनिज्म में दिखाएंगे। तो डायरेक्ट शुरू करेंगे कैसे फॉर्मेशन होती है। तो क्या है हमारे पास, मेलोनिक एस्टर है। मेलोनिक एस्टर क्या होता है अभी, मेलोनिक एस्टर ये होता है C H two C double bond O O C two H five C double bond O O C two H five. क्या है ये? ये है मेलोनिक एस्टर। तो मेलोनिक एस्टर का यूज़ किया जाता है इसके अंदर। हम क्या लेंगे, सोडियम इथॉक्साइड लेंगे। सोडियम इथॉक्साइड मतलब C two H five O N A. क्या है ये? सोडियम इथॉक्साइड है। सोडियम इथॉक्साइड में ये होगा ओ माइनस, ये क्या होगा एन ए प्लस। हम जानते हैं ये क्या होगा, बेस होगा, क्योंकि हम इसका पहले भी यूज़ कर चुके हैं कई बार। तो ये क्या है, बेस है, क्षार है। इसका काम क्या है, एसिडिक प्रोटॉन लेना। कहाँ पर है एसिडिक प्रोटॉन? इस तरह का रिएक्शन हम पहले भी कर चुके हैं अगर आपको याद हो। ठीक है, तो क्या होगा, ये आएगा यहाँ से एसिडिक प्रोटॉन को लेगा। ये एसिडिक प्रोटॉन है, अपना प्रोटॉन कहाँ शिफ्ट कर दे, ये बॉन्ड का इलेक्ट्रॉन कहाँ शिफ्ट कर देगा, कार्बन पर, और H plus की फॉर्म में बाहर निकल जाएगा। तो यहाँ से बाहर क्या निकलेगा, C two H five O H. ऐसा रिएक्शन हम कर चुके हैं अपने पिछले रिएक्शन में, आप देखिएगा कहाँ किया है हमने ऐसा रिएक्शन। तो क्या बनेगा यहाँ पर, ये बनेगा सी एच, यहाँ पर क्या जाएगा माइनस, क्या है हमारे पास C O O C two H five C O O C two H five, ये बना हुआ है। इस माइनस चार्ज को कौन स्टेबलाइज करेगा, एन ए प्लस स्टेबलाइज करेगा, क्योंकि यहाँ पर N S C two H five O N A लिया है ना, तो यहाँ पर एन ए प्लस बचा हुआ है तो इसको स्टेबलाइज करेगा। ठीक है, फिर आगे इसकी रिएक्शन हम किसके साथ कराएंगे, एल्काइल हैलाइड के साथ कराएंगे। किसके साथ कराएंगे, एल्काइल हैलाइड। यहाँ पर आर कोई सा भी ग्रुप हो सकता है, जैसा कि मैंने बताया, ये आपका डिपेंड करता है कि आप कौन सा amino acid बनाना चाहते हैं, उसके अकॉर्डिंग यहाँ पर आर ग्रुप को रखेंगे। अगर मिथाइल रखेंगे तो एलानिन बनेगा, और आइसोप्रोपाइल रखेंगे तो वैलिन बनेगा, और कोई ग्रुप रखेंगे एरोमेटिक ग्रुप तो क्या बनेगा, एरोमेटिक, अ, क्या बोलते हैं, amino acid बनेंगे। ठीक है, तो होगा क्या, जैसा कि हमने पहले भी देख चुके हैं ये स्टेप, ये नेगेटिव चार्ज यहाँ अटैक करेगा इस कार्बन पर, यहाँ से कौन निकलेगा, एक्स माइनस, यहाँ से एन ए प्लस और यहाँ से एक्स माइनस, तो बाहर कौन निकल जाएगा, एन ए एक्स, ये हो जाएगा बाहर। यहाँ क्या जुड़ जाएगा, R C H C double bond O O C two H five C double bond O O C two H five.
ठीक है, ये बनेगा। अब आगे क्या होगा भाई, अब आगे हम इसकी रिएक्शन कराएंगे NaOH के साथ। किसके साथ? NaOH के साथ, क्योंकि यहाँ पर ये क्या है, एस्टर है, C O O C two H five, दो दो एस्टर ग्रुप हैं। तो एस्टर का क्या करना पड़ेगा हमको, जल अपघटन। तो जल अपघटन हम क्षार की उपस्थिति में भी कर सकते हैं, अम्ल की उपस्थिति में भी कर सकते हैं, लेकिन हम यहाँ पर क्या यूज़ कर रहे हैं, क्षार यूज़ कर रहे हैं। तो क्या लेंगे हम क्षार के तौर पर, मैं इसको यहाँ लिख लूँ, यहाँ चलो यहीं से शुरू करते हैं। इसकी रिएक्शन कराएंगे हम NaOH के साथ। किसके साथ कराने वाले हैं, NaOH। NaOH क्षार है और हम जानते हैं यहाँ पर एस्टर है, लेकिन यहाँ पर तो दो दो एस्टर के ग्रुप हैं, तो क्या हमको दोनों का जल अपघटन करना है? नहीं, हमें दोनों एस्टर ग्रुप का जल अपघटन नहीं करना है, हमें केवल किसी एक एस्टर ग्रुप का जल अपघटन करना है। और एक का जल अपघटन करना है तो NaOH भी कितना लेना पड़ेगा, वन मोल लेना पड़ेगा। कितना लेना पड़ेगा, वन मोल। ज़्यादा ले लेंगे तो फिर क्या करेगा, दोनों पे रिएक्ट कर जाएगा और दोनों को अपघटित कर देगा, और किस में चेंज कर देगा, COOH में चेंज कर देगा। और हम ऐसा नहीं चाहते, अगर ऐसा हो गया तो हमारी रिएक्शन रुक जाएगी। तो हमें केवल इसका कितना मोल लेना पड़ेगा, एक मोल ही लेना पड़ेगा, जो केवल किसी एक एस्टर ग्रुप पर अभिक्रिया करेगा। तो क्या करेगा, यहाँ से OH माइनस निकलेगा, OH माइनस यहाँ पर जाकर अटैक करेगा, ये ऊपर जाएगा, नीचे आएगा और ये बाहर हो जाएगा यहाँ से। तो माइनस क्या हो जाएगा, minus C two H five O minus, ये बाहर निकलेगा, क्या बनेगा, R C H C double bond O, यहाँ पर आ जाएगा ओ एच, और ये तो एज it is रहेगा C O O C two H five. यहाँ से कौन निकला, यहाँ से C two H five O minus बाहर निकला, C two H five O minus बाहर निकला। ये एसिड है, ये एच प्लस देगा, तो इस एच प्लस को ये ओ माइनस क्या कर लेगा, यहाँ से एच प्लस ले लेगा, क्योंकि सी ओ ओ एच क्या होता है, एसिड होता है, एसिड का काम क्या होता है, एच प्लस देना। तो यहाँ से एच प्लस निकलेगा, तो एच प्लस निकल जाएगा, तो यहाँ पर क्या बन जाएगा, ओ माइनस, और इस माइनस को कौन स्टेबलाइज करेगा, एन ए प्लस, और ये क्या बन जाएगा, ये बन जाएगा C two H five O H. तो यहाँ से एक्चुअल में क्या बाहर निकलेगा, C two H five O H बाहर निकल जाएगा, क्या बन जाएगा, सोडियम साल्ट बन जाएगा इसका, है ना, ओ माइनस और एन ए प्लस बन जाएगा। ये बन गया भाई, एक ही मॉलिक्यूल हमारा रिड्यूस हुआ है। अब आगे क्या करेंगे भाई, अब आगे हम इसकी रिएक्शन कराएंगे हाइड्राजीन के साथ। क्या कराएंगे, हाइड्राजीन। हाइड्राजीन क्या होता है भाई, जानते होंगे आप सभी, N H two bond N H two, ये क्या होता है, ये होता है हाइड्राजीन। ठीक है, हाइड्राजीन में क्या होता है, यहाँ पर नाइट्रोजन के पास लोन पेयर है, यहाँ पर कौन सा है हमारे पास, कार्बोनिल ग्रुप है। ठीक है, वैसे तो इसका मैकेनिज्म कराने की जरूरत नहीं है कि ये कैसे अटैक करेगा, कैसे चेंज होगा, लोग तो डायरेक्ट करा देते हैं, यहाँ से एक एच निकलेगा, यहाँ से ये ग्रुप निकलेगा और ये यहाँ पर आकर जुड़ जाएगा, डायरेक्ट करा देते हैं। लेकिन आपको पता होना चाहिए कि ये कैसे बना, ठीक है, कैसे हुआ ये रिएक्शन। तो एक एक स्टेप को मैं क्लियर करके चलूँगी ताकि आपको कहीं पे भी कोई दिक्कत ना हो कि आखिर कैसे ये रिप्लेस हुआ।
तो क्या होगा, यहाँ पर है कार्बोनिल ग्रुप, ठीक है, हम जानते हैं इस कार्बन पर इलेक्ट्रॉनों की बहुत कमी होगी क्योंकि एक तो ओ सी टू एच फाइव इधर है, ये अपनी तरफ इलेक्ट्रॉन खींचेगा, ऑक्सीजन अपनी तरफ खींचेगा, तो ये कार्बन कैसा होगा, डेल्टा पॉजिटिव होगा, इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट, इसके पास इलेक्ट्रॉनों की कमी है। और हाइड्रोजन में जो नाइट्रोजन होता है उसके पास तो लोन पेयर होते हैं, यानी इलेक्ट्रॉनों की अधिकता है, ये न्यूक्लियोफाइल, ये इलेक्ट्रोफाइल, ये अटैक कर देगा यहाँ पर। जैसे ही अटैक करेगा ये बॉन्ड यहाँ शिफ्ट होगा, ठीक है, पहले ये बॉन्ड कहाँ शिफ्ट होगा, ऊपर शिफ्ट होगा, फिर जैसे ये वापस नीचे आएगा अपनी जगह पर और यहाँ से ये बाहर निकल जाएगा। सी टू एच फाइव क्या, O C two H five क्या हो जाएगा, बाहर निकल जाएगा। तो क्या बनेगा, ये कुछ ऐसा बनेगा, R C H C double bond O O N A, ये तो एज it is रहेगा, इस पर कोई इफेक्ट नहीं पड़ने वाला। और यहाँ क्या हो जाएगा, यहाँ हो जाएगा सी डबल बॉन्ड ओ और यहाँ कौन जुड़ गया, N H H N H two. इस नाइट्रोजन ने कितने बॉन्ड बना लिए भाई, चार बॉन्ड बना लिए। चार्ज कैसा आएगा, पॉजिटिव। यहाँ से कौन बाहर निकला, यहाँ से बाहर निकला O C two H five और इस पर आएगा माइनस चार्ज। कौन बाहर निकला यहाँ से, C two H five O minus बाहर निकला है। कौन, ये जो है C two H five O, C two H five O minus अपने बॉन्ड के इलेक्ट्रॉन लेकर बाहर निकला है। तो ये माइनस यहाँ पर प्लस, ये क्या कर लेगा, यहाँ से एच प्लस को ले लेगा और ये बॉन्ड इधर शिफ्ट हो जाएगा, ठीक है। जैसे ये बॉन्ड इधर शिफ्ट हो जाएगा क्या बन जाएगा, ये बन जाएगा R C H C double bond O O N A, यहाँ कोई चेंज नहीं है। और यहाँ पर हमें क्या प्राप्त हो जाएगा, सी डबल बॉन्ड ओ और यहाँ रह जाएगा एन एच और ये हो जाएगा एन एच टू, ठीक है। इस तरह से यहाँ पर ये आकर जुड़ जाता है, ठीक है, ये बन जाता है हमारे पास। अब आगे क्या होगा, ये दो स्टेप, ये स्टेप मैंने एक्स्ट्रा कराया, बल्कि डायरेक्ट मुझे यही बनाना था यहाँ पर सीधे। मैं सिर्फ क्या बाहर निकालती, ये जो यहाँ से बाहर निकलेगा C two H five O और यहाँ से एच, ठीक है, सी टू एच फाइव ओ यहाँ से एच, यानी C two H five O H को सीधे बाहर निकालती और सीधे ये बनाती। ये स्टेप नहीं दिखाती, लेकिन आपको पता होना चाहिए कैसे बना, तो एक एक स्टेप दिखाया है मैंने। अब आगे क्या होगा, इसकी रिएक्शन हम कराएंगे नाइट्रस अम्ल से। क्या कराएंगे, अम्ल लेंगे, नाइट्रस अम्ल, sorry H N O three, sorry H N O two, nitrous अम्ल यानी कि H N O two, nitrous अम्ल से इसकी रिएक्शन कराएंगे। एच एन ओ टू क्या है भाई, अम्ल है, ठीक है, अम्ल है तो क्या करेगा, अम्ल का काम क्या है, एच प्लस देना। तो यहाँ पर एक तो क्या हो जाएगा, सी ओ ओ एच बन जाएगा, N A plus, N A plus जो होगा यहाँ से वो क्या हो जाएगा, हट जाएगा, एन ए प्लस क्या हो जाएगा, यहाँ से हट जाएगा। और क्या होगा, एक तो यहाँ पर रिएक्शन होगा, सी ओ ओ एच एसिड में चेंज हो जाएगा, और दूसरा रिएक्शन यहाँ होगा। कैसे होगा, मैं इसको ऐसे लिख सकती हूँ एच एन ओ टू को एन डबल बॉन्ड ओ, आपको दिखाने के लिए कि यहाँ क्या होगा, ओ एच, क्या है ये एच एन ओ टू ही तो है, इस तरीके से लिख सकती हूँ। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर क्या होगा, यहाँ से एच टू और यहाँ से ऑक्सीजन बाहर निकलेगा, तो कौन बाहर निकलेगा, यहाँ से माइनस एच टू होगा। क्या होगा यहाँ पर, माइनस एच टू होगा, पानी बाहर निकलेगा, साथ में यहाँ पर एच प्लस आ जाएगा, तो क्या बन जाएगा ये क्या बनेगा ये? ये कुछ ऐसा बन जाएगा, R C H C double bond O, और यहाँ पर तो बन जाएगा ओ एच, क्योंकि एसिड रहेगा तो एसिड तो एच प्लस देगा, ओ एच बन जाएगा। साथ में यहाँ क्या बन जाएगा, C double bond O N, यहाँ पर जुड़ा हुआ है, ऐसे लिखूं एन, एन से जुड़ा हुआ एक एच, यहाँ पर एन, एच टू तो चला गया, उसका ऑक्सीजन चला गया, तो क्या बनेगा ये डबल बॉन्ड एन, और यहाँ पर क्या बनेगा, ओ एच बनेगा, डबल बॉन्ड ओ एच बनेगा। ठीक है, अब आगे क्या होगा भाई, यहाँ से पानी बाहर निकलेगा। कौन बाहर निकलेगा? एक और पानी का मॉलिक्यूल बाहर निकलेगा। एक पानी का मॉलिक्यूल तो यहाँ पर बाहर निकला, एक पानी का मॉलिक्यूल अब यहाँ बाहर निकलेगा। कैसे निकलेगा पानी का मॉलिक्यूल बाहर भाई? यहाँ पर क्या है, ओ एच। हमने क्या लिया था, एच एन ओ टू। अब एच एन ओ टू हमने यहाँ ऐसा थोड़ी ना लिखा कि एक मोल ही लिया था जो एक बार ही रिएक्ट करेगा। अब ये तो कितना भी हो सकता है ना, एच एन ओ टू तो हमने दो, कई सारा लेंगे तो कई सारे एच प्लस होंगे, कई बार ये रिएक्ट करेगा, एक एच प्लस यहाँ रिएक्ट किया, बाकी का H N O two molecule यहाँ रिएक्ट किया, तो एच एन ओ टू है, अम्ल है, तो क्या देगा, एच प्लस देगा। एच प्लस को कौन ले लेगा, एच प्लस को कौन ले लेगा, ओ एच ले लेगा। जैसे ही ओ एच एच प्लस को ले लेगा तो क्या बनेगा, ये कुछ ऐसा बन जाएगा, R C H C double bond O, ये तो बन गया ओ एच, यहाँ बन गया सी डबल बॉन्ड ओ, दिख तो रहा है ना, हम्म, यहाँ N H N double bond N, यहाँ पर बन गया ओ एच टू पॉजिटिव। क्या बन गया यहाँ पर, ओ एच टू पॉजिटिव। कुछ गड़बड़ हो रही है, हाँ थोड़ी सी गड़बड़ हो रही है यहाँ पर, सॉरी। इस स्टेप को देखिएगा ठीक से, छोटी सी गड़बड़ हो गई। क्या होगा यहाँ पर, पानी तो बाहर निकलेगा ही, इस स्टेप में क्या होगा, पानी तो बाहर निकलेगा ही, लेकिन पानी ऐसे बाहर नहीं निकलेगा। कैसे निकलेगा, जैसे यहाँ पर ये जो नाइट्रोजन है इसके पास क्या होते हैं, लोन पेयर, ठीक है। जैसे ही लोन पेयर, लोन पेयर हैं तो ये लोन पेयर यहाँ पर आएंगे, और जैसे ही यहाँ पर आएंगे यहाँ से कौन बाहर निकलेगा, ओ एच माइनस। ये लोन पेयर आएंगे, यहाँ पर एच एन ओ टू का काम नहीं है, सॉरी गलती हो गई, मिस्टेक हो गई, कुछ और याद आ गया था मुझे। क्या होगा यहाँ पर, ये लोन पेयर जाएंगे इधर, ठीक है, यहाँ से कौन बाहर निकलेगा, जैसे ही लोन पेयर इधर जाएंगे नाइट्रोजन चार बॉन्ड तो बनाएगा नहीं, तो यहाँ से कौन बाहर निकलेगा, ओ एच माइनस, अपने इलेक्ट्रॉन लेकर निकलेगा, ओ एच माइनस निकलेगा, यहाँ से क्या ले लेगा, O H minus, N plus ले लेगा, एच प्लस ले लेगा, क्या ले लेगा यहाँ से, ओ एच माइनस यहाँ से निकलेगा, एच प्लस यहाँ से निकलेगा, तो ये क्या बनेगा, ये कुछ ऐसा बनेगा, नाइट्रोजन पर माइनस चार्ज, यहाँ पर ट्रिपल बॉन्ड बनेगा, ठीक है, और यहाँ पर माइनस एस टू हमने कर ही दिया है। जैसे ही देखते हैं हम बीच वाला नाइट्रोजन ने चार बॉन्ड बनाए हैं तो क्या चार्ज आ जाएगा यहाँ पर, पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा। कैसा चार्ज आ जाएगा, पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा। और ये क्या बना है, ये बना है एजाइड।
क्या बना है? एजाइड। और यही इंपॉर्टेंट स्टेप है इस रिएक्शन का, ठीक है, यही इंपॉर्टेंट स्टेप है इस रिएक्शन का कि जो मेलोनिक एस्टर है उससे सबसे पहले क्या बनाया जाता है? एजाइड बनाया जाता है। मेलोनिक एस्टर से क्या बनाया जाता है? एजाइड बनाया जाता है। और एजाइड बनाने के लिए हमें इतना सारा तामझाम करना पड़ता है, क्योंकि अब जो मेन रिएक्शन है, जैसा कि इसका नाम है कर्टियस संश्लेषण, वो तो यहीं से शुरू होने वाली है। एजाइड बनाए ना, अब शुरू होगी कर्टियस रिएक्शन। अब तक नहीं थी ये कर्टियस, अब तक जो हम कर रहे थे ये कर्टियस रिएक्शन नहीं थी। अब यहाँ से एजाइड बनने के बाद जो शुरू होगी वो है कर्टियस रिएक्शन, यानी कि यहाँ से आगे का जो स्टेप है वो इंपॉर्टेंट स्टेप है। क्या है? इंपॉर्टेंट। इस रिएक्शन की जान यही है। अब यहाँ पर क्या होगा, क्या होगा भाई देखते हैं। हम इसको हीट करेंगे, हीट करेंगे तो जैसे ही हीट करेंगे तो हमको यहाँ पर दिख रहा है, मैं इसको थोड़ा नीचे लिख दूँ, तो हमारा इंपॉर्टेंट स्टेप यहाँ से शुरू हो गया। तो कैसे होगा, जैसे ही हम इसे हीट करेंगे, इस स्टेप को समझिएगा बच्चे। वैसे पहले मैं आपको एक एक स्टेप करके दिखा देती हूँ, फिर एक साथ दिखाऊंगी ताकि आपको पता चले कि यहाँ पर होगा क्या। एक्चुअल में ये एक एक स्टेप करके होता नहीं है, ये कंसर्टेड प्रोसेस होता है, यानी एक साथ होता है ये रिएक्शन। लेकिन होगा क्या यहाँ पर, देखो यहाँ से एक एन टू गैस बाहर निकलेगी। सबसे पहले जैसे हम इसे गर्म करेंगे, यहाँ से कौन बाहर निकलेगी, एन टू जो गैस है वो क्या होगी, बाहर निकलेगी। N two gas, N two gas क्या होगी, यहाँ से बाहर निकलेगी। जैसे ही एन टू गैस यहाँ से बाहर निकलेगी तो क्या हो जाएगा, मैं यहाँ से एन टू हटा दूँ, ठीक है, तो नाइट्रोजन पर क्या बन जाएगा, ये कुछ ऐसा बन जाएगा। यहाँ पर लोन पेयर है, यहाँ पर भी लोन पेयर है, क्या बन गया, यही तो होता है हमारा नाइट्रीन। क्या बन गया, नाइट्रीन बन गई, वो भी कैसी, एसाइल नाइट्रीन। क्या बनी है ये, एसाइल नाइट्रीन बनी है, ये बनती है, ठीक है। मैंने जैसा कि कहा था कि ये कर्टियस है, कर्टियस में किसका निर्माण होता है, नाइट्रीन का फॉर्मेशन होता है, ठीक है। लेकिन ये दिखती नहीं है, मिलेगी नहीं, क्योंकि तुरंत ही रीअरेंजमेंट में चली जाती है। तो फिर क्या होगा, नाइट्रोजन के पास क्या है भाई, लोन पेयर। जैसे ही अपने लोन पेयर यहाँ शिफ्ट करेगा, ये वाला जो बॉन्ड है ये कहाँ शिफ्ट हो जाएगा, नाइट्रोजन पर शिफ्ट हो जाएगा, ठीक है। नाइट्रोजन के लोन पेयर जाएंगे इधर, और ये वाला जो बॉन्ड है जो कार्बन से जुड़ा हुआ है ये कहाँ शिफ्ट हो जाएगा, नाइट्रोजन पर। इसी को बोलते हैं कर्टियस रीअरेंजमेंट। क्या बोलते हैं इसे, कर्टियस रीअरेंजमेंट। तो अलग-अलग स्टेप में दिखाऊं तो ये ऐसे होगा, लेकिन ये होगा एक साथ एक स्टेप में। तो कैसे होगा, एक स्टेप में दिखाते हैं कि नाइट्रीन बनेगी और साथ में रीअरेंजमेंट होगा, इसी को बोला जाता है कर्टियस रीअरेंजमेंट। तो ये ऐसा था हमारे पास एन ट्रिपल बॉन्ड एन, इस नाइट्रोजन पर कैसा चार्ज था, पॉजिटिव चार्ज। तो क्या होगा यहाँ पर देखते हैं, देखते हैं इस नाइट्रोजन पर क्या था, नेगेटिव चार्ज था, है ना। तो ये नेगेटिव चार्ज क्या करेगा, इधर आएगा, नेगेटिव चार्ज क्या करेगा, इधर आएगा। जैसे ही नेगेटिव चार्ज इधर आएगा, ये वाला जो बॉन्ड है, ये वाला जो बॉन्ड है कहाँ शिफ्ट हो जाएगा, नाइट्रोजन पर शिफ्ट हो जाएगा।
जैसे ही ये नेगेटिव चार्ज इधर आएगा कार्बन और नाइट्रोजन के बीच में, ये बॉन्ड शिफ्ट हो जाएगा कहाँ? नाइट्रोजन पर। और जैसे ही ये नाइट्रोजन पर बॉन्ड शिफ्ट होगा, यहाँ से कौन बाहर निकल जाएगी? N2 gas बाहर निकल जाएगी। तो इस तरह से एक ही स्टेप में ये रीअरेंजमेंट होता है और इसी को बोलते हैं हम कर्टियस रीअरेंजमेंट। क्या बोलते हैं इसको? कर्टियस रीअरेंजमेंट हुआ। यहाँ पर क्या हुआ? नाइट्रोजन के जो लोन पेयर है, नेगेटिव चार्ज है, वो आया इधर, जैसे ही इधर गया कार्बन पांच बॉन्ड तो बना नहीं सकता, तो ये वाला बॉन्ड टूटा और ये वाला बॉन्ड टूटकर कहाँ जाकर जुड़ गया? नाइट्रोजन पर। जैसे ही नाइट्रोजन पर जुड़ा, यहाँ से कौन बाहर निकल गई? N2 gas बाहर निकल गई। तो क्या बनेगा? ये कुछ ऐसा बन जाएगा, R C H C double bond O, यहाँ पर है ओ एच, यहाँ पर है सी, सॉरी अब ये सी नहीं रहेगा, ठीक है। अब यहाँ पर क्या होगा देख लीजिए, क्या हुआ था यहाँ से, ये वाला जो बॉन्ड था जो कार्बन और कार्बन के बीच में बना हुआ है, ये तो शिफ्ट हो गया कहाँ पर? नाइट्रोजन पर। किस पर शिफ्ट हुआ है? नाइट्रोजन पर शिफ्ट हुआ है। इसका मतलब ये बॉन्ड अब कार्बन से टूटकर किससे जुड़ गया है? नाइट्रोजन से जुड़ गया है। पहले कार्बन से जुड़ा होता है, लेकिन अब टूटकर किससे जुड़ गया है? नाइट्रोजन से जुड़ गया है, ठीक है। अब नाइट्रोजन से क्या जुड़ेगा? नाइट्रोजन ने तो अपने लोन पेयर इधर दिए थे कार्बन के बीच में, तो ये बनेगा डबल बॉन्ड सी और कार्बन से जुड़ा हुआ है डबल बॉन्ड ओ, तो ये बन गया आइसोसाइनेट। क्या बन गया? आइसोसाइनेट बन गया। N double bond C double bond O, इसको क्या बोलते हैं? आइसोसाइनेट, है ना। तो ये रीअरेंजमेंट होता है, कर्टियस रीअरेंजमेंट। इसमें किसकी फॉर्मेशन होती है? इसमें फॉर्मेशन होती है आइसोसाइनेट की। किसकी फॉर्मेशन हो रही है यहाँ पर? आइसोसाइनेट की। तो ये जो इंपॉर्टेंट, ये जो स्टेप है यहाँ से यहाँ तक का, ये इंपॉर्टेंट स्टेप है, इसी के बेसिस पर इसका नाम पड़ा है कर्टियस संश्लेषण, ठीक है। अब इसके बाद क्या होगा? इसके बाद होगा यहाँ पर, इस पर रिएक्शन होगी E T O H। E T O H क्या होता है? E T O H is ethyl alcohol, C two H five O H. यहाँ लिख देती हूँ C two H five O H. क्या करेगा यहाँ से? ये ओ माइनस होगा यहाँ पर और ये एच प्लस ऐसे टूटेगा ना। इथाइल अल्कोहल कैसे टूटेगा? C two H five O minus और एच प्लस। कहाँ अटैक करेगा? नाइट्रोजन पर करेगा या कार्बन पर करेगा? वहाँ करेगा जहाँ पर, क्योंकि ओ माइनस है यानी इसके पास इलेक्ट्रॉनों की अधिकता है, वहाँ अटैक करेगा जहाँ पर इलेक्ट्रॉनों की कमी होगी। और कहाँ है इलेक्ट्रॉनों की कमी? इससे एक तरफ तो डबल बॉन्ड ओ जुड़ा हुआ है, ये भी इलेक्ट्रोनेगेटिव अपनी तरफ इलेक्ट्रॉन खींच रहा है, एक तरफ डबल बॉन्ड एन जुड़ा हुआ है, ये भी इलेक्ट्रोनेगेटिव, ये भी अपनी तरफ इलेक्ट्रॉन खींच रहा है, तो कमी कहाँ होगी? इस बेचारे कार्बन पर। तो ये जाकर अटैक करेगा इस कार्बन पर, क्या होगा? ये बॉन्ड पहले इधर शिफ्ट होगा, फिर वापस अपनी जगह आएगा और ये वाला बॉन्ड कहाँ शिफ्ट हो जाएगा? नाइट्रोजन पर। ये वाला बॉन्ड कहाँ शिफ्ट हो जाएगा? नाइट्रोजन पर, ठीक है। यहाँ से क्या निकलेगा? H plus. यहाँ से तो O minus है और एक क्या है? H plus. तो H plus कहाँ जाकर जुड़ जाएगा? नाइट्रोजन पर जाकर जुड़ जाएगा। तो ये क्या बनेगा? ये कुछ ऐसा बनेगा, R C H C double bond O O H, ठीक है। और यहाँ बन जाएगा एन तो था ही, एन से कौन जुड़ गया? एच जुड़ गया, क्योंकि जैसे ये बॉन्ड शिफ्ट होगा नाइट्रोजन पर क्या आएगा? माइनस चार्ज, यहाँ से निकलेगा एच प्लस, तो ये एन एच बन गया। यहाँ पर सी डबल बॉन्ड ओ और क्या जुड़ गया यहाँ पर? O C two H five, ठीक है। क्या जुड़ गया यहाँ पर? O C two H five.
अब तो आप जानते ही हैं लास्ट स्टेप क्या हो सकता है यहाँ पर, लास्ट स्टेप में क्या हो सकता है यहाँ पर देख लीजिए, एक छोटा सा स्टेप है लास्ट, क्या होगा यहाँ पर। अब क्या बनाना है, एमिनो एसिड बनाना है, तो इसका क्या कराना पड़ेगा, जल अपघटन। यहाँ पर क्या आ गया, एस्टर आ गया ना, एस्टर छोड़ो, ये वाला ग्रुप कौन सा है, ये वाला ग्रुप कौन सा है भाई, अमाइड है ना, कौन सा अमाइड है ना, तो इसका क्या कराना पड़ेगा, जल अपघटन कराना पड़ेगा। और जैसे ही इसका जल अपघटन कराएंगे एच टू ओ के साथ, किसकी उपस्थिति में, एच प्लस की उपस्थिति में अम्लीय जल अपघटन कराएंगे, तो क्या बन जाएगा ये रिएक्शन। इसका जल अपघटन मैं पिछले रिएक्शन में भी करा चुकी हूँ, तो मैकेनिज्म नहीं कराऊंगी, ऑलरेडी बहुत लंबा मैकेनिज्म हो गया है। ये कैसे जल अपघटित होगा एसिड की उपस्थिति में, ये पहले भी मैं करा चुकी हूँ पिछले रिएक्शंस में, तो आप वहाँ से देखिएगा। क्या बनेगा, डायरेक्ट प्रोडक्ट बनाऊंगी, यहाँ पर बन जाएगा आर, ये बॉन्ड जो है यहाँ से ब्रेक हो जाएगा, ये बॉन्ड क्या हो जाएगा, यहाँ से ब्रेक हो जाएगा। एच टू ओ में क्या होता है, एच और ओ एच होता है ना एच टू ओ में, तो ये बॉन्ड ऐसे ब्रेक हो जाएगा, ठीक है। नाइट्रोजन पर कौन जुड़ जाएगा, हाइड्रोजन, और कार्बन पर कौन जुड़ जाएगा, ओ एच, कार्बन पर कौन जुड़ जाएगा, ओ एच। तो क्या बन जाएगा हमारे पास, हमारे पास बनेगा R C H C O O H, यहाँ सी ओ एच, और यहाँ पर कौन जुड़ जाएगा, एन एच टू, साथ में बाहर कौन निकलेगा, C two H five C O O H, बाहर कौन निकला, C two H five C O O H. और इस तरह से हमारे पास यहाँ पर क्या निर्माण हो गया, अल्फा अमीनो एसिड। किसकी फॉर्मेशन हो गई यहाँ पर, अल्फा अमीनो एसिड। तो इस तरह से इतने लंबे स्टेप में जाकर अल्फा अमीनो एसिड की फॉर्मेशन होती है। ये है कर्टियस संश्लेषण। नोट कीजिए जल्दी से, फिर अगला मैकेनिज्म, अगला रिएक्शन देखते हैं। काफ़ी लंबा रिएक्शन हो गया। अगला रिएक्शन इतना लंबा नहीं जाएगा क्योंकि उसके जो आधा स्टेप है वो तो हम यहीं कंप्लीट कर चुके हैं। बिल्कुल ऐसे ही रिएक्शन होगा, बस थोड़ा सा शुरुआत के स्टेप अलग होंगे, बाकी लास्ट के स्टेप ऐसे ही रहेंगे उसमें। तो नोट कीजिए, आगे चलते हैं। अगला जो संश्लेषण है वो है दाराप्स्की। कौन सा है? दाराप्स्की संश्लेषण।
नेक्स्ट मैकेनिज्म है दाराप्स्की संश्लेषण, ठीक है। अरे दाराप्स्की संश्लेषण है, इसमें क्या करते हैं इस विधि में, इस विधि में हम एल्डिहाइड लेते हैं। क्या लेते हैं? एल्डिहाइड। और एल्डिहाइड आप, आप अपनी मर्जी से ले सकते हैं, जो भी आप लेना चाहें, जिस भी अमीनो एसिड की फॉर्मेशन करनी है, कितनी बार बोल चुकी हूँ मैं, ठीक है। जो भी आपको अमीनो, जिस भी अमीनो एसिड की फॉर्मेशन करनी है उसके अकॉर्डिंग आप एल्डिहाइड ले लीजिएगा, ठीक है। तो एल्डिहाइड का क्या करते हैं, यहाँ पर संघनन करवाते हैं। यहाँ पर एल्डिहाइड का क्या करते हैं, संघनन करवाते हैं। किसके साथ? साइनो एस्टर के साथ। किसके साथ? साइनो एस्टर के साथ, वो भी कैसा? साइनो एसिटिक एस्टर के साथ। तो यहाँ पर हम लिखेंगे कि यहाँ पर हम क्या कराते हैं, लिखेंगे हम साइनो एसिटिक एस्टर के साथ एल्डिहाइड के संघनन। संघनन जानते हैं ना, संघनन मतलब कंडेंसेशन, जुड़ जाते हैं और पानी का मॉलिक्यूल क्या होगा, बाहर निकलेगा। ऐसे रिएक्शन को क्या बोलते हैं, संघनन बोलते हैं, ठीक है। यह मेरी राइटिंग हमेशा टेढ़ी ही जाती है। साइनो एसिटिक एस्टर के साथ एल्डिहाइड के संघनन, ठीक है। जैसे हम संघनन करेंगे उससे जो प्रोडक्ट प्राप्त होगा, के संघनन से प्राप्त, से प्राप्त, संघनन से प्राप्त उत्पाद का क्या करेंगे, जैसे ही संघनन से जो प्राप्त होगा उत्पाद उसका अपचयन कराएंगे। क्या कराते हैं उसका? अपचयन कराएंगे। तो संघनन से प्राप्त उत्पाद का हाइड्रोजनीकरण, हाइड्रोजनीकरण, हाइड्रोजनीकरण समझते हैं ना, अपचयन ही होता है। हाइड्रोजनीकरण का मतलब एडिशन ऑफ हाइड्रोजन, हाइड्रोजनीकरण यानी हाइड्रोजन का जुड़ना, और हाइड्रोजन का जुड़ना क्या होता है, अपचयन ही तो होता है। तो उत्पाद का हाइड्रोजनीकरण क्या कराते हैं, हाइड्रोजनीकरण करवाते हैं, और जो बनेगा उसका फिर हम क्या कराते हैं, जो बनेगा उसका हम क्या कराते हैं, एजाइड बनाते हैं। और एजाइड का जल अपघटन कराकर हम क्या करते हैं, फिर जो एजाइड बनाएंगे, एजाइड मतलब जैसा अभी जस्ट रिएक्शन किया था, जो पहले क्या करेंगे इसका अपचयन कराएंगे, अपचयन कराने के बाद जो भी प्रोडक्ट प्राप्त होगा उसका हम क्या कराएंगे, एजाइड बनवाएंगे। और जैसे, जैसे पिछली विधि में जस्ट लास्ट इससे पहले विधि है उसमें एजाइड बनाए तो बिल्कुल वैसे ही एजाइड बनाएंगे, और फिर जो एजाइड बनेगा उससे आगे हम रिएक्शन कराएंगे, यानी कर्टियस, यानी कि जैसे ही यहाँ पर हाइड्रोजनीकरण तो अलग मैकेनिज्म रहेगा और उसके बाद फिर से क्या शुरू हो जाएगा, कर्टियस संश्लेषण शुरू हो जाएगा। क्या हो जाएगा, कर्टियस वाले जो स्टेप हैं वो शुरू हो जाएंगे। तो ये समझने में आपको दिक्कत नहीं होगी, ठीक है।
तो क्या करें, संघनन से प्राप्त उत्पाद का हाइड्रोजनीकरण कराया जाता है, जिससे प्राप्त alkyl cyano acetic ester acetic ester से एजाइड का निर्माण करते हैं, निर्माण करते हैं और अंत में, अंत में जल अपघटन द्वारा, जल अपघटन द्वारा अल्फा अमीनो अम्ल का, अल्फा अमीनो अम्ल का निर्माण होता है। एंड में क्या हो जाता है, अल्फा अमीनो अम्ल का निर्माण हो जाता है। ठीक है, तो क्या होगी भाई ये रिएक्शन करते हैं, ये रिएक्शन कैसे होगी करते हैं साथ में मैकेनिज्म के साथ ही चलेंगे, जैसे अभी रिएक्शन की थी, क्योंकि पहले रिएक्शन लिखा फिर क्योंकि स्टेप कई सारे हो जाते हैं ना, तो कब तक रिएक्शन लिखाएंगे, तो डायरेक्ट मैकेनिज्म तक ही ठीक है। ठीक है, तो क्या करेंगे हम यहाँ पर कोई एल्डिहाइड लेंगे, कोई सा भी एल्डिहाइड हो सकता है, ये आर ग्रुप आप अपनी मर्जी से रख सकते हैं। ठीक है, जो भी, या फिर एग्जाम में आपसे जो पूछा जा रहा है, आपसे पूछ रहा है एलानिन का निर्माण करो, तो आर की जगह आप क्या रख दोगे, सी एच थ्री रख दोगे। उसने बोला वेलिन का निर्माण करो, तो क्या रख दोगे, C H C S three C S three रख दोगे। ऐसे ही कोई दूसरा अमीनो एसिड पूछा तो उसके अकॉर्डिंग आर ग्रुप यहाँ पर रख दोगे। ठीक है, और मैकेनिज्म कॉमन यही रहेगा। इसकी रिएक्शन हमें किसके साथ करानी है, साइनो एसिटिक एस्टर के साथ। किसके साथ, साइनो एसिटिक एस्टर। क्या होता है भाई साइनो एसिटिक एस्टर, ऐसे लिखूं सी एच टू, यहाँ पर जुड़ा होगा C N group, cyanide group, इसीलिए बोला इसको साइनो, और क्या होना चाहिए, एसिटिक एस्टर, यानी कि C double bond O O C two H five. क्या है ये, ये है साइनो एसिटिक एस्टर है ये। ठीक है, क्या होगा यहाँ पर, पहला रिएक्शन होगा संघनन का। संघनन में क्या होता है, संघनन में भाई ये दोनों जुड़ जाएंगे, पानी बाहर निकल जाएगा। कौन बाहर निकलेगा, एच टू ओ। कहाँ से निकलेगा, ये रहा ऑक्सीजन, ये है दो हाइड्रोजन, ये दोनों मिलकर क्या बना लेंगे, पानी बाहर निकाल देंगे और ये दोनों आपस में जुड़ जाएंगे। तो क्या बनेगा, कई बार करवा चुके हम ऐसा। तो C H double bond C यहाँ पर जुड़ा हुआ है सी एन, यहाँ पर जुड़ा हुआ है C double bond O, O C two H five. अब ये बन गया। अब इसका क्या कराना है, अपचयन कराना है। अभी तो लिखा था हमने स्टेप में, नेक्स्ट स्टेप क्या करना है हमें, अपचयन करना है। इसका अपचयन कराना है, क्या कराना है, हाइड्रोजनीकरण कराना है। और हाइड्रोजनीकरण जब भी कराते हैं, यानी हाइड्रोजन का एडिशन जब भी कराते हैं, या तो किसी मेटल की उपस्थिति में कराते हैं, ठीक है, किसकी उपस्थिति में कराते हैं, मेटल की उपस्थिति में, तो हम यहाँ ले लेते हैं एच टू ले लेते हैं, किसकी उपस्थिति में, निकल की उपस्थिति में। किया होगा ना, कई बार किया है इस तरह के रिएक्शन, <coughs> धातु की उपस्थिति में हाइड्रोजनीकरण, इसको बोलते हैं उत्प्रेरकी हाइड्रोजनीकरण। तो क्या होगा, H2 जो है यहाँ पर जाकर ऐड हो जाएगी, ठीक है, एक H इस कोने से जुड़ेगा, एक इस कार्बन से जुड़ेगा और ये डबल बॉन्ड यहाँ से हट जाएगा, तो क्या हो जाएगा, अपचयन हो जाएगा। ऐसा भी हम कई बार करा चुके हैं। एच टू एन आई की प्रेजेंस में क्या बनेगा, ये बनेगा आर सी, एक एच तो पहले से ही था, दूसरा भी जुड़ गया एच आकर, सिंगल बॉन्ड सी, इस पर एक एच जुड़ गया, इधर जुड़ा हुआ है सी एन और इधर जुड़ा हुआ है C double bond O, O C two H five, और यही क्या है, यही तो है, ठीक है, यही तो है एल्किल साइनो एसिटिक एस्टर। अब इसकी रिएक्शन क्या कराएंगे, अब इसकी रिएक्शन बिल्कुल सेम वैसे ही जाएंगी जैसे किस में गई थी, कर्टियस में गई थी, जैसे किस में गई थी, कर्टियस में। अब हम इसकी रिएक्शन किसके साथ करा देंगे, हाइड्राजीन के साथ करा देंगे, ठीक है, किसके साथ कराएंगे, हाइड्राजीन। हाइड्राजीन क्या होती है, N H two, N H two, ठीक है, कैसे रिएक्ट करेगा, यहाँ पर रिएक्ट करेगा हाइड्राजीन। अभी पिछले ही रिएक्शन में इसकी मैकेनिज्म कराई है तो यहाँ नहीं कराऊंगी। क्या होगा, यहाँ से मैं इसको ऐसे लिख दूँ एन एच और एक एच को यहाँ लिख दूँ, तो यहाँ से कौन बाहर निकलेगा, ये बाहर निकलेगा। कैसे निकलेगा, ये पिछले रिएक्शन में करा चुकी हूँ। कौन बाहर निकलेगा, C two H five O H, तो यहाँ से माइनस हो जाएगा C two H five O H minus हो जाएगा और ये जाकर यहाँ जुड़ जाएगा, तो क्या बनेगा, R C H two C H, एक तरफ है सी एन और एक तरफ इससे जुड़ जाएगा C double bond O N H और एक तरफ एन एच टू, ठीक है। फिर आगे क्या होगा भाई, आगे क्या होगा बता दीजिए, सभी जानते हैं आगे क्या होगा। अब क्या बनेगा, एजाइड बनेगा ना, यहाँ पर ही तो लिखा हुआ है एजाइड बनाना है, बना लीजिए, पिछले रिएक्शन में अभी जस्ट बनाया ना, बिल्कुल वैसे ही बनेगा। अब इसकी रिएक्शन किसके साथ करा देंगे, एच एन ओ टू के साथ। एच एन ओ टू क्या है, अम्ल है, तो क्या बन जाएगा यहाँ पर, R C H two C H C N ऐसे का रहे, ऐसा ही रहेगा, सी डबल बॉन्ड ओ और यहाँ पर क्या बन जाएगा, N minus N triple bond N और इस एन पर क्या आ जाएगा, पॉजिटिव चार्ज। यही तो था एजाइड। क्या बन गया हमारे पास भाई, क्या बना है यहाँ पर हमारे पास, एजाइड बना है ना, क्या बना है, एजाइड बना है। और अब एजाइड से आप क्या करोगे, जानते ही हो क्या करोगे एजाइड से, एजाइड से क्या करोगे? रीअरेंजमेंट होगा। जैसे इसको हीट करेंगे, यहाँ पर क्या होगा? रीअरेंजमेंट होगा। कौन सा रीअरेंजमेंट होगा? कर्टियस रीअरेंजमेंट होगा। एन टू गैस यहाँ से क्या हो जाएगी? बाहर हो जाएगी। कौन सी गैस बाहर हो जाएगी? एन टू गैस बाहर हो जाएगी। और क्या बन जाएगा? ये कुछ ऐसा बन जाएगा, C H two C H, यहाँ पर जुड़ा हुआ है सी एन। जब रीअरेंजमेंट होगा, कर्टियस रीअरेंजमेंट कैसे होगा? यहाँ से एन टू गैस तो बाहर निकलेगी, ये वाला बॉन्ड इधर जाएगा और ये वाला बॉन्ड जुड़कर निकल कर कहाँ जाएगा? नाइट्रोजन पर। कार्बन से टूटकर कहाँ जुड़ जाएगा? नाइट्रोजन पर जुड़ जाएगा। इसी को तो बोलते हैं कर्टियस रीअरेंजमेंट। तो ये कार्बन पहले सी डबल बॉन्ड ओ से जुड़ा था, अब किससे जुड़ेगा? नाइट्रोजन से जुड़ेगा। नाइट्रोजन किससे जुड़ेगा? डबल बॉन्ड से, सी से, और सी किससे जुड़ेगा? ऑक्सीजन से। क्या बन गया? आइसोसाइनेट बन गया। क्या बन गया? आइसोसाइनेट बन गया। फिर इसकी रिएक्शन करा दो, किससे कराओगे? C two H five O H से। अभी अभी तो कराई थी, वही मैकेनिज्म फिर से रिपीट हो रहा है। किससे रिएक्शन कराएंगे? C two H five O H. तो क्या बनेगा? ये कुछ ऐसा बन जाएगा। क्या बनेगा? R C H two C H, यहाँ पर रहेगा सी एन, यहाँ पर क्या रहेगा? एन, एन पे आ जाएगा H, C double bond O हो जाएगा और यहाँ पर O C two H five. ठीक है, कुछ ऐसा बनेगा। और इसके बाद हम इसका क्या करा देंगे? अम्लीय जल अपघटन, एच प्लस की प्रेजेंस में एच टू ओ से रिएक्शन। अम्लीय जल अपघटन कराएंगे तो यहाँ पर दो दो ग्रुप का जल अपघटन हो जाएगा। ये क्या है? साइनाइड ग्रुप है। और आपको हम पिछले रिएक्शंस में साइनाइड ग्रुप का करा चुके हैं हम कि अम्लीय जल अपघटन कराते हैं तो क्या बनता है? सी एन ग्रुप किस में चेंज हो जाता है? चेंज हो जाता है सी ओ ओ एच में। सी एन ग्रुप किस में चेंज हो जाता है? सी ओ ओ एच में। साथ में इसका जल अपघटन होगा, यहाँ पर भी जल अपघटन होगा, एच यहाँ जुड़ेगा, ओ एच यहाँ जुड़ेगा, ये बॉन्ड ऐसे टूट जाएगा तो एच ओ एच यहाँ जुड़ जाएगा और सी एन चेंज हो जाएगा सी ओ ओ एच में। तो फाइनली क्या बनेगा? R C H two C H, ये चेंज हो जाएगा सी ओ ओ एच में, इसका भी जल अपघटन हो जाएगा, अम्लीय जल अपघटन। इसका मैकेनिज्म करा चुके हैं पहले ही कैसे चेंज होता है, और हम कार्बोहाइड्रेट में भी करा चुके हैं और अमीनो एसिड में भी करा चुके हैं। और ये बन जाएगा एन एच टू, क्या बन जाएगा यहाँ पर? एन एच टू, साथ में बाहर निकल जाएगा C two H five C O O H, क्या बाहर निकल जाएगा? C two H five C O O H बाहर निकल जाएगा और ये बन जाएगा हमारे पास अल्फा अमीनो एसिड। क्या बन गया? Alpha amino acid. तो ये है दराप्स्की संश्लेषण। ठीक है, इसका ऊपर का स्टेप थोड़ा सा डिफरेंस है, बस जब इसमें एक स्टेप बढ़ गया, एक स्टेप अलग से हो रहा है। क्या हो रहा है? संघनन का स्टेप है वो हो रहा है, बाकी तो रिएक्शन हम पहले से कर चुके हैं, सारे ही रिएक्शन ऑलमोस्ट हम दोहरा चुके हैं। फिर क्या हुआ? अपचयन हुआ, और अपचयन होने के बाद फिर से वही मैकेनिज्म आ गया जो हमने किस में किया था? कर्टियस में किया था। यानी कि उसके बाद फिर से कर्टियस रीअरेंजमेंट हुआ और अल्फा अमीनो अम्ल का निर्माण हुआ। नोट कीजिए जल्दी से।
अगली जो विधि है ये भी एक इम्पॉर्टेंट विधि है जो कि है हाइडेन, हाइडेंटोइन संश्लेषण। क्या बोलते हैं इसे? हाइडेंटोइन संश्लेषण। कैसे लिखेंगे हिंदी में? हाइडेंटोइन, हाइडेंटोइन संश्लेषण, ये भी एक इम्पॉर्टेंट विधि है, ये पूछ सकता है आपसे। इम्पॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि ये विधि का यूज़ हम एक अमीनो एसिड, खास अमीनो एसिड बनाने में करते हैं। कौन सा अमीनो एसिड? ट्रिप्टोफेन। किसमें किया जाता है? ट्रिप्टोफेन। तो आपसे पूछ सकता है डायरेक्टली कि ट्रिप्टोफेन के बनाने की विधि लिखिए, तो यही विधि हाइडेंटोइन संश्लेषण यूज़ होता है किसमें? ट्रिप्टोफेन को बनाने में, यानी एरोमेटिक एल्डिहाइड का यूज़ होता है। तो हम यहाँ लिख सकते हैं कि यह कौन सा? ट्रिप्टोफेन, ट्रिप्टोफेन बनाने की, ट्रिप्टोफेन भी क्या है? एक अमीनो एसिड है, हमने लिखवाए थे ना नाम, तो ट्रिप्टोफेन अमीनो अम्ल बनाने की एक महत्वपूर्ण विधि है, महत्वपूर्ण विधि है। इस विधि से कौन बनाया जाता है? ट्रिप्टोफेन बनाया जाता है। कौन? ट्रिप्टोफेन अमीनो एसिड बनाया जाता है। ठीक है, तो यहाँ पर क्या किया जाता है? यहाँ पर एरोमेटिक एल्डिहाइड का संघनन कराया जाता है। क्या लिया जाएगा? एरोमेटिक एल्डिहाइड का संघनन कराया जाता है। किसके साथ? हाइडेंटोइन के साथ। किसके साथ कराया जाता है? हाइडेंटोइन के साथ। तो यहाँ लिख सकते हैं कि एरोमेटिक एल्डिहाइड का, एल्डिहाइड का हाइडेंटोइन, हाइडेंटोइन के साथ संघनन करवाकर क्या किया जाता है? सबसे पहले संघनन करवाया जाता है इसका हाइडेंटोइन के साथ। ठीक है, फिर क्या होगा? संघनन के साथ, उसके बाद संघनन करेंगे, उसके बाद इसका अपचयन, और अपचयन के बाद फिर जल अपघटन जब तक करते आए थे। संघनन करवाकर, करवाकर प्राप्त उत्पाद का सोडियम अमलगम के साथ अपचयन कराया जाता है और अंत में अंत में अम्लीय जल अपघटन करवाकर, जल अपघटन करवाकर अल्फा अमीनो अम्ल प्राप्त किया जाता है। ठीक है, तो वही सेम स्टेप है, बस पहला स्टेप डिफरेंट है। क्या होगा, एरोमेटिक एल्डिहाइड से क्या बनेगा, हाइडेंटोइन बनेगा। ठीक है, पहला स्टेप क्या है, एरोमेटिक एल्डिहाइड से हाइडेंटोइन। लेकिन ये एरोमेटिक एल्डिहाइड जो हम यूज़ करते हैं वो कौन सा होता है, वो होता है इंडोल थ्री एल्डिहाइड। क्या होता है, इंडोल थ्री एल्डिहाइड। अब ये कैसे बनता है, इसकी मैकेनिज्म आप इसी थर्ड ईयर में ही पढ़ोगे। कहाँ पढ़ोगे, जब आप यूनिट पढ़ोगे, आपके जो सिलेबस में है जो है यूनिट हेट्रोसाइक्लिक, विषम चक्रीय यौगिक, हेट्रोसाइक्लिक कंपाउंड, वो जो यूनिट है उसके अंदर पढ़ोगे आप कि कैसे इसका संश्लेषण होता है। एक छोटी सी विधि मैं यहाँ पर लिखा, मतलब एक छोटा सा आइडिया मैं आपको यहाँ पर दे दूंगी, बाकी इसका मैकेनिज्म आप वहाँ देखोगे, विषम चक्रीय यौगिकों में देखोगे। तो क्या होता है यहाँ पर, ये होता है इंडोल। चल जा भाई, ये है इंडोल। क्या है, इंडोल। ये पढ़ोगे आप विषम चक्रीय यौगिक में, इंडोल। ठीक है, इंडोल की रिएक्शन कराई जाती है किसके साथ, chloroform C H C L three साथ में लिया जाता है बेस, कोई भी बेस लेंगे एन ए ओ एच या के ओ एच, ठीक है, कोई भी साथ में क्या लिया जाता है, बेस लिया जाता है, क्षार, इसके साथ रिएक्शन कराई जाती है और क्या बनता है यहाँ पर, ये प्राप्त होता है। क्या प्राप्त होता है, ये प्राप्त होता है। यहाँ पर कौन सा ग्रुप आ जाता है, C double bond O H. कौन सा आ जाता है, C double bond O H, aldehyde group आ जाता है। और ये होता है हमारा एरोमेटिक एल्डिहाइड जो हमें इस रिएक्शन के अंदर यूज़ करना है। तो क्या है ये, ये है, इसका नाम है indole three aldehyde. One two three, third position पर लगा हुआ है ना एल्डिहाइड ग्रुप, तो इंडोल थ्री एल्डिहाइड बनता है। और ये जो रिएक्शन है कुछ जानी पहचानी हुई सी नहीं लग रही आप लोगों को, ये रिएक्शन कुछ जानी पहचानी हुई सी नहीं लग रही, इनको देखकर कुछ याद नहीं आया। जब हम किसी एरोमेटिक यौगिक को, जिसको किसी एरोमेटिक यौगिक को क्लोरोफॉर्म और क्षार के साथ गर्म करते हैं तो कौन सी अभिक्रिया है ये, ये अभिक्रिया है रिमर टीमान। ये जो अभिक्रिया हो रही है कौन सी है ये, ये अभिक्रिया कौन सी है, ये है रिमर टीमान अभिक्रिया, जिसको बोलते हैं हम राइमर टीमैन अभिक्रिया, ठीक है। कौन सी है? राइमर टीमैन अभिक्रिया है। और अगर आपने सेकंड ईयर में थोड़ा बहुत भी अगर ऑर्गेनिक पढ़ी है तो पढ़ा होगा, कहाँ पढ़ा होगा? फिनॉल के अंदर पढ़ा होगा। फिनॉल देता है रिमर टीमैन अभिक्रिया। क्या बनती है? कार्बीन बनती है। इन दोनों की रिएक्शन से क्या बनती है? कार्बीन बनती है। कार्बीन जाकर इस पोजीशन पर जुड़ेगी, ठीक है, और फिर वहाँ से उसका जल अपघटन किया जाए, फिर वहाँ पर कुछ रिएक्शन होगा, उसका जल अपघटन किया जाएगा एंड में, और क्या बनता है? ये बनता है, ठीक है। अगर आपको मैकेनिज्म याद नहीं है तो कोई बात नहीं, कोई दिक्कत नहीं है, इसका मैकेनिज्म कराया जाएगा आपको जब आप विषम चक्रीय यौगिक पढ़ोगे तब, ठीक है। जो अगली यूनिट होगी विषम चक्रीय यौगिक, उसमें कराएंगे इसका डिटेल मैकेनिज्म। ये बनेगा। इसकी रिएक्शन हमको क्या करानी है? संघनन करवाना है। किसके साथ? हाइडेंटोइन के साथ। ये हाइडेंटोइन क्या होता है अभी? हाइडेंटोइन होता है ये, ये होता है हाइडेंटोइन। क्या है ये? हाइडेंटोइन ये है। क्या होगा? संघनन होगा। और संघनन में क्या होता है अभी? संघनन में हम जानते हैं क्या होगा यहाँ पर, संघनन। संघनन में हम जानते हैं क्या बाहर निकलता है भाई? संघनन में बाहर निकलता है पानी, ठीक है। यहाँ पर डबल बॉन्ड हो, यहाँ पर एच टू, क्या निकल जाएगा? एच टू बाहर निकल जाएगा। पानी बाहर निकल गया, क्या बनेगा? ये कुछ ऐसा बन जाएगा। यहाँ पर सी एच तो पहले से जुड़ा हुआ है, डबल बॉन्ड कौन जुड़ जाएगा यहाँ पर? C N H, C double bond O, N H, और यहाँ पर सी डबल बॉन्ड ओ। ये मॉलिक्यूल आकर जुड़ गया यहाँ पर, हाइडेंटोइन का मॉलिक्यूल आकर जुड़ गया। अगला स्टेप क्या करना है, इसको सोडियम अमलगम के साथ इसका अपचयन कराना है। सोडियम अमलगम के साथ क्या कराना है, इसका अपचयन कराना है, यानी हाइड्रोजन का एडिशन कराना है। तो कहाँ पर होगा हाइड्रोजन का एडिशन? डबल बॉन्ड पर ही होगा। ये रहा डबल बॉन्ड कार्बन कार्बन के बीच, तो क्या हो जाएगा, इसका अपचयन हो जाएगा, ठीक है। तो अपचयन हो जाएगा तो क्या बनेगा, ये कुछ ऐसा बनेगा, सी एच टू हो जाएगा, ये, ये हो जाएगा सी एच, ओहो थोड़ा और आगे से बनाए, ये मिटा देती हूँ, सी एच टू, ये हो जाएगा C H N H C double bond O, यहाँ पर भी जुड़ा हुआ है C double bond O N H, और ये जुड़ जाएगा, ठीक है। लास्ट स्टेप में हम इसका क्या कराएंगे, जल अपघटन। क्या कराएंगे इसका लास्ट स्टेप में? जल अपघटन, अम्ल की उपस्थिति में जल अपघटन कराएंगे।
और जल अपघटन में क्या होगा आप जानते हैं, कितनी बार करा चुके अब तक हम जल अपघटन। क्या हो जाएगा, जल अपघटन हो जाएगा। एक तो ये वाला बॉन्ड यहाँ से टूटेगा, ये वाला बॉन्ड यहाँ से टूटेगा। कैसे टूटेगा भाई, हम जानते हैं जल में क्या होता है, एच और ओ एच होता है, ठीक है। तो क्या होगा, एक तो एच टू ओ यहाँ जुड़ेगा, कैसे जुड़ेगा, ये बॉन्ड ऐसे टूटेगा, एन एच टू, सो यहाँ पर तो बन जाएगा एन एच टू, ठीक है, ये तो हो जाएगा एन एच टू और सी ओ ओ एच ये बन जाएगा, ठीक है, और एक जल यहाँ पर जुड़ेगा, सॉरी एक वाटर मॉलिक्यूल तो यहाँ जुड़ेगा ओ एच एच, कैसे जुड़ेगा, ये ऐसे टूटेगा, इस कार्बन के साथ जुड़ जाएगा ओ एच और इस कार्बन के साथ जुड़ जाएगा एच, एन एच टू, और एक वाटर मॉलिक्यूल यहाँ पर जुड़ेगा। कैसे जुड़ेगा, इस तरीके से, यहाँ पर जुड़ जाएगा नाइट्रोजन से जुड़ जाएगा एच और यहाँ पर कार्बन से कौन जुड़ जाएगा, ओ एच। तो क्या बन जाएगा ये, ये कुछ ऐसा बन जाएगा, यहाँ लिख देती हूँ कैसा बन जाएगा। ये जल अपघटन हम कई बार करवा चुके हैं, अम्लीय जल अपघटन, तो आपको समझ जाना चाहिए कैसे होगा ये। इन शॉर्ट बता दिया है मैंने कि जल अपघटन कराएंगे तो वहाँ पर क्या होगा। तो सी एच यहाँ पर तो बन जाएगा एन एच टू, कौन बन जाएगा एन एच टू, और यहाँ पर बन जाएगा सी ओ ओ एच, और साथ में बाहर कौन निकलेगा, बाहर निकलेगा हमारे पास, साथ में बाहर कौन निकलेगा, साथ में बाहर निकलेगा हमारे पास एक तो एन एच थ्री गैस बाहर निकलेगी, ठीक है, एन एच थ्री गैस बाहर निकलेगी, साथ में बाहर निकलेगी सी ओ टू, कौन बाहर निकलेगी, सी ओ टू। तो इस तरह से ये मैकेनिज्म हो जाएगा, यानी यहाँ पर दो दो गैस बाहर निकल रही हैं, सी ओ टू और एन एच थ्री। और जिस भी रिएक्शन में, ये तो आप सभी जानते होंगे, बच्चे नहीं हैं, कि जिस भी रिएक्शन में कोई गैस मॉलिक्यूल बाहर निकल रहा हो वो रिएक्शन हमेशा बहुत फेवरेबल होता है। तो कैसे निकलेगी, ये बनेगा, पहले ये क्या बनेगा, यहाँ दिखा देते हैं, एन एच थ्री, ये क्या बनेगा, ये कुछ ऐसा बनेगा, ये यहाँ से टूट जाएगा और ये यहाँ से टूट जाएगा, तो ये क्या बनेगा, ये कुछ ऐसा बनेगा ना, सी ओ ओ एच और यहाँ पर जुड़ा होगा एन एच थ्री, ऐसा बनेगा ना। इस पर कैसा चार्ज रहेगा, एन एच थ्री पर positive, sorry N H two रहेगा, क्या रहेगा, एन एच टू रहेगा। क्या होगा, ये वाला बॉन्ड यहाँ जाएगा, ये ऊपर गया, ये नीचे आया और ये यहाँ से बाहर निकल जाएगा, एन एच टू माइनस, यहाँ से एच प्लस, तो ये बना क्या लेगा, C O two plus N H three, क्या बना लेगा, C O two plus N H three. तो इस तरह से ये मैकेनिज्म पूरा हो जाएगा। और ये क्या बना हमारे पास, ट्रिप्टोफेन। तो इस तरह से सी ओ टू और एन एच थ्री निकलते हैं, तो इसको मैं ऐसे लिख देती हूँ, तो इसको हमने यहाँ पर ऐसे लिख दिया C O two plus N H three, और ये क्या बन गया हमारे पास, ये बन गया ट्रिप्टोफेन। ये जो हमारा एमिनो एसिड है कौन सा है, ये ट्रिप्टोफेन है, ट्रिप्टोफेन। तो इस तरह से ट्रिप्टोफेन का निर्माण होता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि ट्रिप्टोफेन की फॉर्मेशन आपसे पूछ सकता है, ठीक है। तो इस तरह से होती है ट्रिप्टोफेन की फॉर्मेशन, ट्रिप्टोफेन की फॉर्मेशन।
कहीं कोई कंफ्यूजन होनी नहीं चाहिए, ये जल अपघटन में तो बिल्कुल नहीं होनी चाहिए। कितने सारे रिएक्शन में अब तक हम करा चुके हैं जल अपघटन। अम्लीय जल अपघटन होगा तो आप जानते हो सबसे पहले तो H plus का काम होगा, कौन ले लेगा, नाइट्रोजन H plus ले लेंगी, तो दोनों ही पॉजिटिव हो जाएंगे। फिर कौन करेगा, H2 होगा, OH माइनस यहाँ अटैक करेगा तो ये बॉन्ड यहाँ टूट जाएगा, ये बन जाएगा NH2, ठीक है। दूसरा OH अटैक करेगा यहाँ तो ये वाला भी बॉन्ड टूट जाएगा, तो इस तरह से यहाँ बन जाएगा COOH, यहाँ बन जाएगा NH2। करके देखिएगा पेपर पेन पर, ठीक है। जब तक आप करेंगे नहीं किसी चीज़ को तब तक आपको कोई भी चीज़ समझ में नहीं आएगी, ठीक है। सिर्फ देखने से चीज़ें समझ में नहीं आती, करना पड़ता है। कॉपी पेन उठाइए और इस मैकेनिज्म को कीजिए। मैं पहले भी करा चुकी हूँ, अगर नहीं समझ में आ रहा अभी कैसे जैसे मैंने कराया नहीं समझ में आया तो जैसे मैंने पहले कराया ना पिछले लेक्चर, पिछले जो फॉर्मेशन है मेथड फॉर्मेशन उसमें कराया है अम्लीय जल अपघटन, उस तरह से इसको करके देखिएगा, आपको दो सेकेंड में हो जाएगा, टाइम भी नहीं लगेगा। अगर लग रहा है टाइम तो देख के कीजिए एक बार, और एक बार बिना देख कर करेंगे फिर उसके बाद बिना देखे कीजिए, तो अपने आप आप इसमें ट्रेंड हो जाएंगे। ऑर्गेनिक सबसे सिंपल चीज़ होती है, इसमें कुछ भी नहीं है टफ, बस आपको ये पता होना चाहिए कौन कहाँ जुड़ेगा, यानी कौन कहाँ अटैक करेगा। नोट कीजिए जल्दी से, ठीक है। हाइडेंटोइन संश्लेषण में एक और आती है, लेकिन वो इतनी इंपॉर्टेंट नहीं है इतनी ज़्यादा, उसमें भी हाइडेंटोइन का नाम आता है, लेकिन हाइडेंटोइन जो है वो इंपॉर्टेंट ये वाली होती है ट्रिप्टोफेन बनाने की। जो अगला है वो है बुकरर, बुकरर हाइडेंटोइन संश्लेषण। ये भी हाइडेंटोइन संश्लेषण है, लेकिन कौन सा, बुकरर, एक साइंटिस्ट थे बुकरर, उन्होंने खोजा था। बुकरर हाइडेंटोइन संश्लेषण। एक छोटा सा पाँच मिनट लगेंगे इसको कराने में, इसका मैकेनिज्म आपसे पूछेगा नहीं, इंपॉर्टेंट नहीं है इतना, बहुत ही सिंपल सी विधि है, इसका मैकेनिज्म में हमें घुसना नहीं है। तो क्या होता है, अमोनियम कार्बोनेट, ये होता है अमोनियम कार्बोनेट व NaCN sodium cyanide, या सोडियम साइनाइड नहीं भी है तो इसकी जगह हम HCN भी यूज़ कर सकते हैं, हाइड्रोजन साइनाइड। तो अमोनियम कार्बोनेट व सोडियम साइनाइड के एल्कोहल में बने विलयन में बने विलयन की, एल्कोहल में बने विलयन की ऑक्सो यौगिकों के साथ, ऑक्सो यौगिकों के साथ अभिक्रिया से पांच प्रतिस्थापी हाइडेंटोइन, हाइडेंटोइन कुछ मिस हो गया? हाँ, एल्डिहाइड मिस हो गया। इसमें क्या मिस हो गया? एल्डिहाइड मिस हो गया। एल्डिहाइड की रिएक्शन कराई जाती है ना, तो क्या हो गया? अमोनियम कार्बोनेट व NaCN HCN के अल्कोहल में बने विलयन की ऑक्सो यौगिक। ऑक्सो यौगिक लिखे ना, ऑक्सो यौगिक में हम क्या लेंगे? एल्डिहाइड। यहाँ पर ये जो हमने ऑक्सो यौगिक लिखे हुए हैं, ऑक्सो यौगिक यहाँ पर कौन से होंगे? एल्डिहाइड्स होते हैं। कौन होते हैं? एल्डिहाइड होते हैं। तो अभिक्रिया कराकर क्या बनता है? फाइव प्रतिस्थापी हाइडेंटोइन। हाइडेंटोइन बनता है जिसकी पांचवी पोजीशन पर प्रतिस्थापन होता है, यानी कोई आर ग्रुप लगा होगा, और वो आर ग्रुप कोई भी हो सकता है आपके अमीनो एसिड के अकॉर्डिंग, ठीक है। प्रतिस्थापी हाइडेंटोइन प्राप्त होता है, प्राप्त होता है जिसका जल अपघटन कराने पर, जिसका जल अपघटन कराने पर अल्फा अमीनो अम्ल प्राप्त होता है। क्या प्राप्त होता है? अल्फा अमीनो अम्ल प्राप्त होता है भाई। एंड में हमको क्या मिलेगा? अल्फा अमीनो एसिड मिलेगा हमको। तो क्या होता है भाई, क्या रिएक्शन होगी? ऑक्सो यौगिक में हमें क्या लेना है? एल्डिहाइड लेना है। क्या लेना है? एल्डिहाइड। ऑक्सो यौगिक में कौन होगा? एल्डिहाइड। कोई सा भी एल्डिहाइड हो सकता है, आर ग्रुप कोई सा भी हो सकता है, ठीक है। इसकी रिएक्शन कराएंगे हम किसके साथ? NaCN के साथ। NaCN क्या करेगा? CN minus है, यहाँ पर जाकर अटैक करेगा, ये OH बन जाएगा, ठीक है। ये क्या हो जाएगा? ये ONA, फिर एंड में एसिड आ जाता है तो उससे H plus मिल जाएगा, तो क्या बनेगा? साइनाइड बन जाएगा। क्या बन जाएगा? ये एक साइनाइड जैसा कुछ बन जाएगा। क्या बनेगा? आर सी एच, एक तरफ तो इससे जुड़ा होगा ओ एच और एक तरफ इससे क्या जुड़ा होगा? C N. C N group आकर इस पर जुड़ जाता है। ये कैसे हुआ ये आप जानते हैं, हम कार्बोहाइड्रेट में भी करवा चुकी हैं ये, तो हर चीज़ के डिटेल में बार बार जाने की ज़रूरत नहीं होती। एक बार आप सीख जाएँ चीज़ तो उसके बाद खुद से प्रैक्टिस कीजिए तो आपको चीज़ें बेटर समझ में आएंगी, आपको अच्छा लगेगा रिएक्शन करके। आप अगर चीज़ों को रिवाइज करेंगे, जितनी ज़्यादा रिवीज, ऑर्गेनिक के अंदर सबसे एक ही फंडा है, प्रैक्टिस। जितनी ज़्यादा आप रिएक्शन करने की प्रैक्टिस करेंगे उतने ही फास्ट हो जाएंगे। फिर तो आप बीच बीच के स्टेप को छोड़ देंगे, डायरेक्ट डायरेक्ट रिएक्शन करने लगेंगे, ठीक है। फिर तो आपको मैकेनिज्म की ज़रूरत पड़ेगी नहीं, जितनी ज़्यादा आप प्रैक्टिस करेंगे तब, ठीक है। ये बनेगा। फिर इसकी रिएक्शन किसके साथ करानी है? अमोनियम कार्बोनेट के साथ। इसका एल्कोहल में बना हुआ विलयन होगा ना, तो ये क्या बना लेगा? फिर ये हाइडेंटोइन में चेंज हो जाएगा। किस में चेंज हो जाएगा? हाइडेंटोइन। इस तरह से हाइडेंटोइन। इस हाइडेंटोइन में क्या होता है? पांचवी पोजीशन पर कौन लगा हुआ है? आर ग्रुप लगा होता है। इसको बोलते हैं पांच, इसको बोलते हैं पांच प्रतिस्थापी हाइडेंटोइन।
हाइडेंटोइन। क्या है ये? पांच प्रतिस्थापी हाइडेंटोइन है। इसका क्या कराएंगे हम, इसका क्या कराएंगे हम, वही जो अब तक कराते आए थे हाइडेंटोइन, अब यहाँ भी बनाए, ये बिल्कुल उसी तरह है जैसे अब बनाया था। पिछला रिएक्शन क्या था, बस पिछले रिएक्शन में और यहाँ पर क्या डिफरेंस है बता सकते हो, क्या डिफरेंस है यहाँ पर? यहाँ पर ये डिफरेंस है कि वो जो हमने रिएक्शन किया था वहाँ पर एरोमेटिक एल्डिहाइड लिया था, मान लो ये भी एरोमेटिक एल्डिहाइड हो, आर ग्रुप जो हो वहाँ पर इंडोल हो, यहाँ पर ये जो आर ग्रुप ले रखा है ये क्या हो, इंडोल हो, यानी ट्रिप्टोफेन बन जाएगा। आर ग्रुप अगर सी एच थ्री हो तो क्या बन जाएगा, एलानिन बन जाएगा, आइसोप्रोपाइल हो तो वैलिन बन जाएगा, ठीक है। तो ये मान ये था, लेकिन इसकी रिएक्शन हमने किसके साथ कराई थी, इसकी रिएक्शन हाइडेंटोइन के साथ कराई थी, यानी हाइडेंटोइन पहले से बना हुआ था उसके साथ रिएक्शन कराई थी। जबकि यहाँ पर क्या डिफरेंस है, यहाँ पर ये डिफरेंस है कि हाइडेंटोइन को बनाया गया है, हाइडेंटोइन को बनाया गया है रिएक्शन के दौरान, और फिर इसकी रिएक्शन करानी है, फिर इसकी रिएक्शन करानी है। अब यहाँ पर अब चेन तो होगा नहीं क्योंकि वहाँ पर डबल बॉन्ड है नहीं, वो ऑलरेडी कैसे जुड़ा हुआ है, नॉर्मली जुड़ा हुआ है। तो सीधे सीधे क्या हो जाएगा, लास्ट स्टेप आएगा जो कि क्या था हमारा, जल अपघटन था, जो कि क्या था, जल अपघटन। जल अपघटन मतलब जल के साथ अभिक्रिया, किसकी उपस्थिति में, यहाँ लेंगे हम क्षारीय जल अपघटन, एन ए ओ एच की उपस्थिति में एच टू ओ के साथ, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, जैसा कि अभी हुआ था, ये बॉन्ड यहाँ से ब्रेक होगा, ये वाला बॉन्ड यहाँ से ब्रेक होगा, तो ये एन एच टू और ये सी ओ ओ एच बन जाएगा, तो आर सी एच ये बन जाएगा एन एच टू और यहाँ बन जाएगा सी ओ ओ एच, साथ में निकलेगी एन एच थ्री, साथ में निकलेगा C O two gas, N H three gas निकलेगी और सी ओ टू गैस बन निकलेगा, और ये बन जाएगा हमारे पास अल्फा एमिनो एसिड। क्या बन जाएगा, अल्फा एमिनो एसिड। तो ये था बुकरर हाइडेंटोइन संश्लेषण, ठीक है। और इसी के साथ एमिनो एसिड के जितने भी मेथड्स ऑफ प्रिपरेशन थे वो करा दिए हैं, कितने सारे कर लिए हमने, तीन लेक्चर्स हो गए हमके प्रिपरेशन को कराते कराते, ठीक है। वैसे तो और भी बहुत सारे मेथड्स हैं जिनसे इनका प्रिपरेशन कराया जा सकता है, करने को तो करते जाओ करते जाओ करते जाओ, लेकिन वो आप बाद में कभी पढ़िएगा, मतलब हायर क्लासेस में जाओगे तब बहुत डिटेल में पढ़ोगे। अभी के लिए इतने काफ़ी हैं, नेक्स्ट लेक्चर में मिलते हैं फिर एमिनो एसिड की केमिकल प्रॉपर्टीज़ के साथ। Thank you अभी के लिए।